नमस्कार दोस्तों, मैं rammilanvishwakarma। जैसा कि आपको पता है कि मैं ugc net assistant professor clear कर चुका हूं और अपने अनुभव के आधार पर ही आप सभी को टॉपिक वाइज हर चीज़ को डिटेल में समझाने का प्रयास कर रहा हूं, क्योंकि मुझे ये पता है कि क्वेश्चन कहां से बनाए जा रहे हैं, इसीलिए वीडियो के साथ आप बने रहिए। हर एक टॉपिक को एनालाइज करके मैं बता रहा हूँ और एग्जाम्पल के साथ समझा रहा हूँ, और साथ ही कौन सा सेक्शन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये भी बता रहा हूँ। हिंदी में पढ़ा रहा हूँ, आपके लिए सबसे बड़ी सुविधा है, फ्री में पढ़ा रहा हूँ। अगर आपको जेआरएफ निकालना है तो आप इसे डिटेल में देखिए, डिटेल में पढ़िए, तभी आपका जेआरएफ होगा, क्योंकि फर्स्ट पेपर का सबसे बड़ा रोल होता है जेआरएफ में। अगर 30 क्वेश्चन ऊपर आपको सही करना है, हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो आपको पूरा डिटेल में पढ़ना होगा, आपको शब्द को समझना होगा एग्जाम्पल के तहत, तभी आप एग्जाम में अच्छे से क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाएंगे। और दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि लाइक से हमको मोटिवेशन मिलता है कि आप मेरे साथ खड़े हैं, मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा। और साथ ही आप Telegram से नहीं जुड़े हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, आप जाके Telegram से जरूर जुड़ लीजिए, क्योंकि वहां मैं अपडेट देता रहता हूं। आज हमारा दसवां पार्ट है teaching aptitude का। शिक्षण विधि में हमको तीन विधियां पढ़ना है जो बहुत ही महत्वपूर्ण विधियां होते हैं। एक होता है आपका अध्यापक केंद्रित, जिसे हम बड़े समूह का शिक्षण विधि कहते हैं। दूसरा होता है मिश्रित पद्धति, इसे हम लघु समूह शिक्षण विधि कहते हैं। और तीसरा हम पढ़ेंगे शिक्षार्थी केंद्रित पद्धति, जिसे लर्नर सेंटर मेथड कहा जाता है, इसे निजीकृत शिक्षण विधि भी कहा जाता है। आज हम बस अध्यापक केंद्रित पद्धति पढ़ेंगे, क्योंकि ये सारे टॉपिक बड़े-बड़े हैं और यहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए, पहला इसमें जो है व्याख्यान लेक्चर मेथड, दूसरा है व्याख्यान एवं प्रयोग दर्शन विधि, तीसरा है समूह शिक्षण टीम टीचिंग, चौथा इसमें टेलीविजन या वीडियो प्रस्तुति के माध्यम से पढ़ाया जाता है, पांचवा है समीक्षा नीति रिव्यू स्ट्रेटेजी, और छठवां है प्रश्नोत्तर शिक्षण नीति क्वेश्चन एंड आंसर मेथड होता है। तो ये जो है छह छह हम डिटेल में समझेंगे। ये देखिए, ये आपको पॉइंट याद होने चाहिए, डायरेक्ट एग्जाम में ये पॉइंट पूछ देता है कि अध्यापक केंद्रित पद्धति की विशेषता क्या है या अध्यापक केंद्रित पद्धति में से कौन सा इसमें से मैच कर रहा है। तो मैच द कॉलम भी पूछ देता है, तो ये चीज आप लोग ध्यान दीजिएगा। अब मैं एक एक यहाँ पर पॉइंट है इसको एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ डिटेल में। अध्यापक केंद्रित पद्धति में व्याख्यान विधि लेक्चर मेथड जिसे कहते हैं, पहला पॉइंट है। इसमें एक पॉइंट क्लियर कर देता हूं आपको पहले ही कि इसमें सारी चीजें टीचर कंट्रोल करता है। आप एमएम होंगे, देखे होंगे, ज्यादा जो बातचीत करता है टीचर ही करता है, आप बहुत कम सवाल करते हैं, इसीलिए आपको निष्क्रिय माना जाता है। निष्क्रिय मतलब आप कम्युनिकेशन वहां पर करते तो हैं लेकिन आप बस सुनते हैं, आप चीजों को बस ऑब्जर्व करते हैं, सिद्धांत कोई बताया जा रहा है आप सुन लेंगे, नोट कर लेंगे, चल देंगे। बहुत रेयर केस में आपसे टीचर पूछ देता है और जवाब मांगता है, तो याद रखिएगा, इसीलिए इसे सेंटर टीचर मेथड भी कहा जाता है, टीचर मेथड भी इसे कहा जाता है, या शिक्षण विधि भी इसे कहा जाता है, बड़े समूह का शिक्षण विधि भी इसे कहा जाता है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट बैठे होते हैं, एक टीचर आके, दो टीचर आके लेक्चर दिए जाते हैं, लेक्चर दिए जाते हैं, आप सुनते रहते हो, इसीलिए उसमें एक्टिव कौन है, टीचर है। तो इस चीज को आप याद रखिएगा। और निष्क्रिय कौन है, स्टूडेंट है। तो ये मैं आपको पहले ही दिमाग में क्लियर करने का कोशिश किया हूं। चलिए व्याख्यान विधि से समझते हैं। पहला पॉइंट है, व्याख्यान का अर्थ किसी भी पाठ्य वस्तु को भाषण के रूप में पढ़ाने से। जैसे कि मैं बोला हूं कि एमए में हो, टीचर क्या करता है कि भाषण देता है किसी भी टॉपिक पर, किसी भी सिद्धांत पर, आप बस उसमें सुनते हो। छात्र निष्क्रिय रूप से सुनते हैं। इस विधि को उच्च स्तर की कक्षाओं के लिए उपयोग में माना जाता है। देखिएगा, मैं बोला हूं शुरू में एमए में हो, बीए में हो, उच्च स्तर की कक्षाएं हैं, तो यहाँ पर इस विधि का प्रयोग होता है, क्योंकि आप ज्यादा समझदार होते हो। एक तरह से देखा जाता है चिंतन स्तर के स्टूडेंट आप होते हो, आपके अंदर जो है ग्रहण करने की, किसी चीज पर रिसर्च करने की क्षमता ज्यादा होती है, इसीलिए टीचर भाषण देता, आप उस चीज को सुनते रहते हो, क्योंकि आपके अंदर सुनने की क्षमता ज्यादा होती है, ऑब्जर्व करने की क्षमता ज्यादा होती है। व्याख्यान सैद्धांतिक ज्ञान को प्राप्त करने में मदद करता है। देखिए, जब भी व्याख्यान होता है तो क्यों मदद करता है आपको ये चीजें समझने में, क्योंकि आप चिंतन स्तर के स्टूडेंट हो। मैं आपको मेमोरी लेवल जब पढ़ाया था, स्मृति लेवल, अवबोध लेवल, चिंतन स्तर, ये चीज हम मैं पढ़ाया था जब, तो मैं बोला था कि सबसे जो ब्रिलियंट स्टूडेंट होते हैं वो किस लेवल को होते हैं, चिंतन स्तर को होते हैं। जो एमएम पढ़ते हैं वो बहुत ब्रिलियंट होते हैं, उनको समझाने की ज्यादा जरूरत नहीं पड़ती। इसीलिए कोई भी व्याख्यान देता है, कोई एक छोटा सा शब्द बोलता है, उसका अर्थ वो निकालना शुरू कर देते हैं। इसीलिए यह ज्ञान को प्राप्ति में ज्यादा मदद करता है व्याख्यान जो होता है। यहाँ पर ये बताने का प्रयास किया जा रहा है, जो कि अभ्यास सहभागी सत्र से पहले प्राप्त किया जाना चाहिए। तो जो भी ये चीजें होता है, क्लास चलता है या आप एमएम पढ़ रहे हो, आप अपीयरिंग में हो, फर्स्ट ईयर में ही हो, जो सत्र चल रहा है आपका उसी के अंतर्गत जो पढ़ाया जा रहा है उसको आप पूरा पूरा ऑब्जर्व कर लो, पूरा जितना भी यूनिट है उसको आप पढ़ के समाप्त कर लो। यही यहाँ पर बताने का प्रयास किया जा रहा है। इसीलिए भाषण दिए जाते हैं कि जल्द से जल्द आपका यूनिट को खत्म किया जाए, जल्द से जल्द आपके यूनिट को पूरे रूप से समझा दिया जाए आपको। आगे समझते हैं कुछ स्थितियों में, जैसे कि बड़ी संख्या में दर्शक, दुर्लभ शिक्षण संसाधन, समय संसाधन की कमी। तो भाषण कब दिया जाता है? जब आपके पास कोई टीचर आ रहा है तो उसके पास क्या है, हमारे पास लिमिटेड समय है, तो कम समय में उसे हम क्या करेंगे, व्याख्यान के माध्यम से आपको समझाने का प्रयास करेंगे। इसी को भाषण के रूप में प्रयोग किया जाता है या व्याख्या के रूप में प्रयोग किया जाता है या व्याख्यान के रूप में प्रयोग किया जाता है। अगर उसके पास दुर्लभ शिक्षण संसाधन है, मान लीजिए मैं पढ़ा रहा हूँ आपको और मेरे पास ये पता है कि, कि मेरे लैपटॉप की बैटरी खत्म होने वाली है, तो मैं जल्द से जल्द आपको व्याख्यान करके चला जाऊंगा कि मैं बोलूंगा कि देखिए मेरे पास समय नहीं है क्योंकि मेरी बैटरी यहाँ पर लैपटॉप की डाउन हो जाएगी। तो ये चीज आपको समझना होगा कि व्याख्यान ज्यादा कब लिया जाता है या दिया जाता है। बड़ी संख्या में दर्शक हैं, मान लीजिए स्टूडेंट 200 हैं, सौ हैं, बहुत बड़ा हॉल है, अब उसमें एक एक को तो हम एक्सप्लेन नहीं कर सकते ना कि इसका अर्थ बताओ, उसको खड़ा करके पूछे, तो वहां पर क्या होता है, व्याख्यान दीजिए, व्याख्यान देने से ज्यादा बेहतर लोग समझ जाते हैं। तो ये चीजें होती हैं, इसीलिए व्याख्यान का प्रयोग किया जाता है कि बड़ी संख्या में स्टूडेंट हो गए, वहां पर किसी स्टूडेंट की कमी हो गई, यहाँ पर समय संसाधन की कमी हो गई, समय नहीं आपके पास है, तो हम व्याख्यान का प्रयोग ज्यादा करते हैं। तो ये चीज आप याद रखिएगा कि व्याख्यान का प्रयोग ज्यादा कब किया जाता है। ये तीनों पॉइंट परीक्षा में पूछे जाते हैं, तो इस पॉइंट को आप ऐड कर लीजिएगा। आगे समझते हैं व्याख्यान विधि को अधिक प्रभावी बनाने के लिए तीन कारकों पर विचार किया जाता है। पहला तैयारी, दूसरा प्रस्तुति और तीसरा मूल्यांकन। व्याख्यान कितना बेहतर है, कितना अच्छा है, कितना अधिक प्रभावी हुआ है, तैयारी उसकी अगर बेहतर है तब पता चलती है, फिर से प्रस्तुति अच्छा है तब पता चलता है मूल्यांकन। अब एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। मान लीजिए मैं आया आपको पढ़ाने, अब मेरी तैयारी इसमें भले से मैं बढ़िया लिखा हूँ, अब मैं इसे पढ़ा ना हूँ, इसको एनालाइज ना किया हूँ, क्या बताना है, कब एग्जाम्पल देना है, तो मैं कैसा पढ़ाऊंगा, है ना। फिर से अगर मैं प्रस्तुति करता हूँ, मेरा प्रस्तुति करना ही बेकार हो जाए, है ना, मैं किसी चीज को बना के लाऊं उसमें उल्टा सीधा लिख दूं तब भी बेकार हो जाएगा, मैं उल्टा सीधा उदाहरण दूं तब भी बेकार हो जाएगा। मूल्यांकन, अगर पूरा ओवरऑल करने के बाद से मैं व्याख्यान दे देता हूं, इसका मूल्यांकन करता हूं, आप करते हो खुद स्टूडेंट के रूप में, ओवरऑल जीरो निकल के आया कि जो आप पढ़ाए हो मुझे समझ ही नहीं आया, तो क्या है, तो इन तीन कारकों पर विचार किया जाता है। अगर ये तीनों बेहतर है, मतलब मैं तैयारी अच्छा किया, ठीक है, प्रस्तुति अच्छा किया, मूल्यांकन अच्छा किया, तो व्याख्यान बहुत जबरदस्त होगा। लेकिन अगर ये तीनों में से कोई एक कमी रह गई तो आपका व्याख्यान एकदम बेकार हो जाएगा। टीचर जो व्याख्यान दे रहा है स्टूडेंट को समझ नहीं आएगा, आपको ओवर हो जाएगा, बाउंस करने लगेगा। तो ये चीजें आप समझिएगा, ये पॉइंट है, तीन कारक हैं जो प्रभावी करते हैं व्याख्यान को जब भी व्याख्यान दिया जाता है। अब चलिए व्याख्यान विधि के जो है लाभ जान लेते हैं कि इसका लाभ क्या, पॉइंट वाइज पांच पॉइंट है। पहला है शिक्षक के लिए सरल, संक्षिप्त एवं आकर्षक है। देखिए जब भी शिक्षक कोई पढ़ाता है उसके लिए बहुत आसान होता है व्याख्यान देना, क्योंकि उसको एक्सपीरियंस है, वो खटाखट लिख के आए लाएगा, खटाखट बोल के चला जाएगा। अगर आप उस पर कोई कमेंट नहीं करते हैं तो उसको और सरल हो जाता है। दूसरा, इस विधि के द्वारा कम समय में ज्यादा से ज्यादा शिक्षार्थियों को सम्मिलित किया जा सकता है। सही बात है, मान लीजिए हमको दो लोगों को पढ़ाना है या हमको दस लोगों को पढ़ाना है या पचास लोगों को पढ़ाना है, व्याख्यान में हम उसको इंक्लूड कर सकते हैं। लेकिन प्रैक्टिकल वही करवाएं हम तो प्रैक्टिकल में एक एक को समझाना पड़ेगा, है ना, प्रैक्टिकल करवा के बताना पड़ेगा इसका फिगर ऐसे बनाना है। तो ऐसे चीजों में व्याख्यान का प्रयोग बहुत कम किया जाता है। तो यहाँ पर देखिए कि अगर किसी स्टूडेंट को व्याख्यान के माध्यम से बताना है, बहुत सारे स्टूडेंट हैं, तो दूसरा विधि यही करता है। तीसरा, व्याख्यान विधि के लाभ इसमें आगे सीखने की प्रेरणा मिलती है। जब भी हम आगे फ्यूचर में जाएंगे तो कहीं ना कहीं इसका प्रभाव पड़ता है, हम और बेहतर चीज़ों को एनालाइज कर पाएंगे। कोई संक्षिप्त वर्ड प्रयोग करेगा कोई टीचर भी तो हम उस चीज़ को डिटेल में समझ पाएंगे। किसी चीज़ को हमको बताना होगा तो ऐसे जब हम चीज़ों को देखते हैं, सुनते हैं, तो एक प्रेरणा मिलती है कि यार मैं भी कर सकता हूँ, क्यों नहीं मैं किसी स्टेज पर जाकर भाषण दे सकता हूँ, ऐसी फीलिंग आती है। तो ये इसका लाभ है। चौथा, इस विधि से हमें समय और उपलब्ध उपकरणों के उपयोग में लचीलापन मिल जाता है। अब देखिए, यह विधि हम प्रयोग करते हैं, कोई टीचर करता है, किसी स्टूडेंट के लिए भी समय बचता है, एक टीचर के लिए भी बचता है। जब व्याख्यान विधि का प्रयोग होता है, उपकरण का अगर प्रयोग हो जाता है तो उसको डिटेल में व्याख्यान करना और आसान हो जाता है। मान लीजिए मैं इस समय लेक्चर दे रहा हूँ, मैं उपकरण का यूज कर रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ, बस मैं उपकरण का नहीं ऑडियो सुनाता तो ज्यादा आपको तकलीफ होता है। लेकिन यहाँ पर देखेंगे आपको फिगर भी मिल रहा है देखने को, आपको यहाँ पर कुछ शब्द लिखे मिल रहे हैं, वहां पर भी मैं कुछ चीजें हाईलाइट करके बता भी रहा हूँ। ये क्या है, ये उपकरण के माध्यम से मैं समय को क्या किया हूँ, बहुत ज्यादा लचीलापन का मतलब क्या है, झुका दिया हूँ। बहुत कम समय में, बहुत ज्यादा कम समय में आपको चीजें समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। तो इस विधि का यहाँ पर लाभ होता है। यहाँ पर पांचवा, छात्र व्याख्यान को सुनकर इसके नोट्स बना सकते हैं। तो शुरू में ही आपको तीन पॉइंट बताए हैं, तैयारी, प्रस्तुतिकरण और मूल्यांकन। अगर ये तीनों बेहतर हैं तो हम नोट्स बना सकते हैं। कोई टीचर भाषण दे रहा है, उसकी जो है तैयारी बेहतर है, प्रस्तुतिकरण बेहतर है, मूल्यांकन उसका अच्छा है, किसी चीज को एकदम शार्प तरीके से लिख के समझा रहा है, उस चीज को एनालाइज करके लाया हुआ है, तो हमको ज्यादा आसानी होता है किसी चीज का नोट्स बनाने में। क्यों? क्योंकि देखिए हमको दिमाग वहां पर बहुत कम यूज करना पड़ेगा, वह सारी चीजें हमको पहले ही एक्सप्लेन कर दिया है, तो हम उस चीज को समझ चुके हैं, तो हम उससे नोट्स आसानी से बना सकते हैं। अब चलिए व्याख्यान विधि की सीमाएं जान लेते हैं। पहला है, इस विधि में छात्र निष्क्रिय श्रोता हो सकते हैं, इसलिए शिक्षक दो तरफा संचार का प्रयास करना। तो देखिए, हमेशा मैं शुरू में ही बोल दिया हूं कि यहाँ पर छात्र क्या होता है, लगभग निष्क्रिय होता है, बहुत कम समय जब टीचर आप बोलता है तुम बताओ खड़े होके एमए में, तो स्टूडेंट वहां पर हड़बड़ाते हुए वो भी ज्यादा संकोच में जवाब देता है। बहुत कम स्टूडेंट तो खड़ा ही नहीं होना चाहते, मतलब ऐसी माहौल वहां पर आता है कि बड़ी जो शिक्षक विधि होती है, टीचर मेथड बड़े लेवल की, उसमें निष्क्रिय ज्यादा छात्र होते हैं। इसीलिए दो तरफा कम्युनिकेशन में एक तरह से दो तरफा कम्युनिकेशन का, जैसे व्हाट्सएप चैट कर रहे हो ना, है ना, ये दो तरफा कम्युनिकेशन है। टीचर आया भाषण दिया, स्टूडेंट सुन रहा है, दो तरफा कम्युनिकेशन हो गया। तो ये कोशिश करता है टीचर कि दो तरफा कम्युनिकेशन हो सके, इसी को हम टू वे संचार भी कहते हैं, तो याद रखिएगा। दूसरा यहाँ पर पॉइंट है इसकी सीमाओं में, ये विधि सर्वोत्तम मानसिक मेंटल कौशल के विकास के लिए उपयुक्त नहीं होता। आप क्यों नहीं होता बता देता हूँ। देखिए, व्याख्यान से आप चीजों को समझ सकते हो, लेकिन आपको बेहतर आपकी कौशल का विकास करना है, बेहतर आपको बुद्धिमत्ता लाना है, तो प्रैक्टिकल बहुत जरूरी है, रिसर्च बहुत जरूरी है। रिसर्च अगर टीचर आपको प्रैक्टिकली करके बता रहा, आपसे करवा रहा, तो उसमें ज्यादा आप विकास करोगे। इसीलिए ये उतना उपयुक्त नहीं होता है जितना प्रैक्टिकली।
करवाया जाता है, आपसे कोई रिसर्च करवाया जाता है, आपसे कोई असाइनमेंट लिखवाया जाता है, टीचर आपसे पढ़वाता है खड़ा होकर, तो ये चीज़ें ज़्यादा काम करती है किसी भी कौशल के विकास में। लेकिन अगर वही चीज़ आपसे व्याख्यान के माध्यम से कहा जाए कि आपका विकास कितना होगा तो होगा, लेकिन उतना नहीं होगा, इसलिए इसको उपयुक्त नहीं माना जाता है। तीसरा है, यह विधि कई शिक्षार्थियों के लिए नीरस एवं तनावपूर्ण हो सकती है। देखिए मैं बोला हूँ ना, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो हड़बड़ा जाते हैं, उनके लिए ऐसे जो स्टूडेंट होते हैं जो शुरू में कक्षा में शुरू से ही वो एम ए में आ गए हैं, शुरू से पढ़ते पढ़ते यूकेजी से लेकर एम ए तक वो संकोच में ही जिए, उनका जो बुद्धि का विकास हुआ अभी जो है किशोरा ही अवस्था की है। इस अवस्था में स्टूडेंट का जो दिमाग है कम वर्क करता है, ज्यादा रट्टा मार होता है, ज्यादा कम समझ होता है। तो एम ए में बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट मिलते हैं जिनको बहुत कम समझ में आता है व्याख्यान विधि। इसीलिए इस विधि में जो स्टूडेंट होते हैं जो व्याख्यान विधि कम समझते हैं, देखिएगा यहाँ टीचर आके व्याख्यान दे रहा है यूनिवर्सिटी में और कोई चटी आ रहा है, कोई व्हाट्सएप चला रहा है, ऐसे करते हैं सब, क्योंकि उनको मजा ही नहीं आता है, है ना। ऐसे जो स्टूडेंट होते हैं, अब कुछ उसी में होते हैं बहुत गौर से सुनते हैं, नोट्स बनाते हैं, तड़ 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 लिखते हैं, वही टॉप कर जाते हैं। अब ऐसे क्यों होता है? क्योंकि उनके परिवार और उनके जो भी अगल बगल के लोग हैं, जो माहौल है, उनको पहले ही समझा दिया है कि कैसे आपको आगे की पढ़ाई करना, उनको माहौल पहले ही दे दिया गया है। एमए आते आते वो इतना मैच्योर हो जाते हैं, इतना ज़्यादा वो डेवलप कर जाते हैं खुद को कि वो कम एज में ही वयस्क रूप देखने को मिलता है। वयस्क अवस्था में स्टूडेंट अक्सर ज़्यादा बेहतर किसी चीज़ को एनालाइज कर पाता है, समझ पाता है, सोच पाता है। तो इसीलिए जो कम समझदार होते हैं उनको ज़्यादा तनाव देखने को मिलता है व्याख्यान विधि में। दूसरा है व्याख्यान एवं प्रयोग प्रदर्शन विधि। प्रयोग प्रदर्शन विधि वैसे तो छोटे समूह की शिक्षण विधि मानी जाती है। अब देखिए प्रयोग देखे होंगे आप, छोटी कक्षाओं में ज्यादा प्रदर्शन करके दिखाया जाता है किसी चीज को। हाई स्कूल इंटर में आप जाते हैं तो किसी फिगर के माध्यम से आपको चीजें बताई जाती हैं, तो ये छोटे समूह का शिक्षण विधि इसीलिए माना जाता है। लेकिन अगर इसको व्याख्यान शिक्षण विधि से मिश्रित कर दिया जाए तो कक्षा में ये उपयोगी साबित होता है बड़े कक्षाओं में, क्योंकि देखिए लेक्चर चल रहा है, फिगर भी आ रहा है, प्रदर्शन किया जा रहा है, किसी चीज का प्रदर्शन कर दिया जाए आ उसके बारे में बताया भी जाए तो वो बहुत बड़ी शिक्षण विधि हो जाती है, क्योंकि इस विधि से स्टूडेंट पर ज्यादा समझ विकसित होता है, ज्यादा जल्दी से वो समझ जाते हैं। देखिए किसी फिगर को हम लाएं और उसका हम क्या करें, किसी फिगर का ला के एनालाइज करना शुरू कर दें, व्याख्यान देना शुरू कर दें, प्रदर्शन उसी को कहा जाता है कि दिखाना, तो उससे स्टूडेंट को ज्यादा समझ आएगा। व्याख्यान एक तरह से आइडियो तरीका मेथड है, बस उसमें आया लेक्चर देख चला। पहला जो बताया हूँ इसमें व्याख्यान भी होगा, लेकिन कोई चीज लगा के आपको बताया जाएगा, कोई फिगर कोई भी इंस्ट्रूमेंट आपको दिखा के बताया जाएगा, जिससे ये बेहतर उपयोगी होता है, ज्यादा बेहतर साबित होता है। इससे कई कमियां व्याख्यान के दूर की जा सकती है। इस नीति में शिक्षक व्याख्यान की सहायता से सैद्धांतिक पक्ष को स्पष्ट करता है। देखिए मुझे कोई सिद्धांत बताना अगर किसी के बारे में, अब मान लीजिए सैम्पट वहां पर लगा हुआ है, कोई सैम्पट यहाँ पर लगा हुआ है, अब मैं सिद्धांत पढ़ा रहा हूँ, कोई भी सिद्धांत ले लीजिए, अगर आप न्यूटन का सिद्धांत का मैं एग्जांपल देता हूँ, अगर सिद्धांत तो ऐसे व्याख्यान देख चला जाऊं तो आपको उतना फिगर नहीं बनेगा माइंड में, लेकिन मैं बोलूँ कि देखो ये आपने कोई यहाँ पर पत्थर उठाया, आकाश में उछाला और फिर से नीचे आ रहा, मैंने फिगर बना के समझाया तो आपके माइंड में एक फिगर तय हो गया कि ये सिद्धांत तो यही कहता है। अगर वही चीज मैं शब्दों में बताने का प्रयास करूं तो शायद आपको ज्यादा वहां पर कठिनाइयां होती है। इसीलिए व्याख्यान प्रयोग प्रदर्शन विधि कमियों को दूर करने में ज्यादा उपयोगी साबित हो जाता है, क्योंकि व्याख्यान में हम चीजें को बस एनालाइज करके चल देते हैं, व्याख्यान में बस उसको भाषण देते हैं जो भी हम लेके आते हैं मटेरियल तैयार करके, लेकिन इसमें क्या है कि मटेरियल के साथ साथ फिगर भी होता है, इससे आसानी ज्यादा हो जाती है। आगे समझते हैं सैम्पट एवं अन्य सहायक सामग्री की सहायता से चित्र एवं कथन प्रस्तुत किया जाता है। अभी मैं आपको बताया हूं कि इसमें प्रस्तुति कोई भी सिद्धांत का दिया जाता है तो उसमें चित्र प्रयोग किया जाता है, जैसा कि मैं आपको स्पष्ट रूप से पीछे ही समझा चुका हूँ। प्रदर्शन के मध्य में शिक्षक छात्रों से प्रश्न भी पूछता रहता है, जिससे छात्रों को अधिक स्पष्ट ज्ञान प्राप्त होती है। जैसे कि बोला हूँ कि किसी चीज को मैं बताने का प्रयास कर रहा हूँ यहाँ पर, तो उस चीज को अगर मैं फिगर के माध्यम से, जैसे मैं सिद्धांत बताया हूँ न्यूटन का, तो उसमें क्या मैं बोला हूँ कि उससे मैं आपसे पूछूं कि क्या चीज ऊपर जा रहा था, आप बोलोगे यहाँ पर पत्थर आप फेंके ऊपर जा रहा है, क्यों नीचे आ रहा, कहोगे ग्रेविटी है, मतलब पृथ्वी की गुरुत्वाकर्षण शक्ति है इसीलिए वो खींच रहा है। तो ये इस चीज में मैंने आपसे सवाल किया तो स्पष्ट हो गया कि, कि न्यूटन का सिद्धांत क्या कहता है। तो यहाँ पर हमने समझा व्याख्यान एवं प्रयोग प्रदर्शन विधि, ये व्याख्यान से ज्यादा बेहतर होता है। दूसरा यहाँ पर टॉपिक, तीसरा है समूह शिक्षण पद्धति, टीम टीचिंग मेथड होता है। जैसा कि शब्दों से ही समझ में आता है कि ये ग्रुप में पढ़ाया जाता होगा। चलिए आगे समझते भी हैं। समूह शिक्षण बड़े समूह में पढ़ने के लिए एक परिवर्तनात्मक दृष्टिकोण है, जिसमें दो या दो से अधिक शिक्षक योजना बनाने एवं उनका क्रियान्वित करने और छात्रों के समूह में सीखने के अनुभव का मूल्यांकन करने के लिए सम्मिलित होते हैं। जैसे दो या तीन शिक्षक कक्षा में एक ही समय में अपने अपने विषयों का ज्ञान प्रदान करते हैं। एक शिक्षक प्रकरण के विषय में व्याख्यान देता है और सैद्धांतिक बातें करता है, दूसरा शिक्षक व्यवहारिक पक्ष की बात करेगा, तीसरा समसामयिकी पहलुओं पर बात करेगा और विचार गोष्ठी, परिसंवाद, पैनल चर्चा इसके ही विभिन्न रूप कहे जा सकते हैं। अब इसको मैं एग्जाम्पल के माध्यम से आपको समझाने का पूरा प्रयास करूंगा। समूह शिक्षण पद्धति में पैनल चर्चा इसे क्यों कहा जाता है? अध्यापक मेथड में ये पैनल चर्चा भी इसे कहा जाता है, ये नाम याद रखिएगा। यहाँ पर मैं लास्ट में आपको पॉइंट बताया भी हूँ। इसलिए कहा जाता है, देखिए यहाँ पर तीन से चार टीचर होते हैं, है ना। आपकी कोई भी समस्या, कोई भी सिद्धांत आपका क्लास में फंसा हुआ, क्लास में ही आप वहां पर तीन चार टीचर आ जाएंगे, एक एक चीज को बारीकी से कोई सिद्धांत बता रहा है, कोई उसके बारे में विशेषता बताया जा रहा है सिद्धांत की, क्या इंपॉर्टेंट विशेषता, कोई आलोचना उसका बताया जा रहा है, तो तीनों टीचर मिलके कम समय में आपको चीजों को पूरा डिटेल में एनालाइज कर देंगे। इसीलिए पैनल चर्चा, किसी टॉपिक पर डिस्कस किया जा रहा है तो सबकी राय लिया जाता है, क्या ये आप सहमत हैं।
क्या आप सहमत इस चीज़ से? तो टीचर आपस में भी राय लेके आपको ये चीज़ें पूरा डिटेल में बताने का प्रयास करते हैं, इसीलिए इसे ग्रुप मेथड भी कहा जाता है, ग्रुप टीचिंग मेथड कहा जाता है। समूह शिक्षण के लाभ जान लेते हैं। इस विधि में छात्रों द्वारा सबसे अच्छे संकाय को साझा किया जाता है। दूसरा यहाँ पर है, इसमें कई शिक्षण तकनीकों उपकरणों का अनुकूलन उपयोग किया जाता है। तो यहाँ देखिए कई तकनीक इसलिए प्रयोग किया जाता है क्योंकि यहाँ पर पैनल चर्चा में आप देखिएगा एक से आप संतुष्ट नहीं है तो दूसरा तकनीक आपको प्रयोग करके बताया जाता है, समझाया जाता है। तीसरा यहाँ पर इसके द्वारा शिक्षण की गुणवत्ता में सुधार किया जा सकता है। देखिए कितना बेहतर कोई एक टीचर पढ़ा रहा है, वो एनालाइज करके आपको बता के चला गया, दूसरा आया वो पढ़ाया, तो आपको जो पसंद आया उससे पता चल जाता है कि इनका शिक्षण जो विधि है बढ़िया है। तो इससे क्या पता चलता है कि पहला वाला अपने शिक्षण विधि में जो टीचर है सुधार कर लेता है, तो कहीं ना कहीं गुणवत्ता में सुधार हो जाता है और बेहतर शिक्षण आपको देखने को मिलती है इस विधि के कारण। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर समूह शिक्षण की सीमाएं। चलिए इसका पहला पॉइंट है, इस विधि द्वारा विशेष दक्षतापूर्ण शिक्षकों को ढूंढना एक कठिन कार्य होता है। देखिए किसी भी जो भी सब्जेक्ट का टीचर है अगर उसमें बेहतर ज्ञान अचीव किया हुआ है तो उसको खोजना बहुत बड़ी बात होती है। देखो सबको नहीं बेहतर समझाने आता है, इसीलिए इसमें इसकी एक सीमा तय की गई है कि एक कठिनाई होती है कि बेहतर टीचर को खोजना जो इस सब्जेक्ट को बेहतर तरीके से आपको समझा सके, उस सब्जेक्ट को कठिन से कठिन जो भी आपके टॉपिक है उसको आसान बना सके, ऐसे टीचर को खोज पाना बहुत मुश्किल कार्य होता है। दूसरा, इसमें शिक्षण के लिए अधिक शिक्षकों की आवश्यकता होती है। देखिए जब भी पढ़ाया जाता है तो मैं बोला हूँ ना, तीन चार आपके टीचर आएंगे, आप ही के टॉपिक को बेहतर तरीके से समझाने का प्रयास करेंगे। तो ऐसे में आपको हर एक टीचर के द्वारा अलग अलग तरीके से कंटेंट सुनने को मिलता है, देखने को मिलता है, समझने को मिलता है। तो इसमें जो अधिक शिक्षक की आवश्यकता होती है, इसीलिए क्योंकि पैनल की तरह ये पढ़ाया जाता है, एक ग्रुप जैसा इसमें पढ़ाई होती है, तीन चार टीचर आके आपको पढ़ाते हैं। तीसरा, ये विधि सभी विषयों को पढ़ाने के लिए उपयोगी नहीं है। अब देखिए क्यों नहीं है, देखिए इसलिए नहीं है क्योंकि हर एक विषय में आपको चार पांच टीचर मिलना, एक ही थी पर एनालाइज करवाना बहुत मुश्किल होता है। क्योंकि देखिए हर सब्जेक्ट एक ही जैसा नहीं होता, एक ही जैसा आप हर सब्जेक्ट को नहीं ले सकते और एक ही जैसा हर सब्जेक्ट में टीचर भी नहीं मिल सकते हैं। कहीं ना कहीं आपको टीचिंग के इंस्ट्रूमेंट की कमी मिल जाएगी, आपको समय की कमी मिल जाएगी, हो सके योग्य टीचर ना मिले आपको, तो इसीलिए सभी विषयों में उपयोगी नहीं होता है। चौथा, इस विधि में समय निर्धारण और योजना बनाने के लिए ज़्यादा समय की आवश्यकता होती है। क्यों? देखिए इसमें जब भी योजना बनाया जाता है, चार टीचर पांच टीचर आके आपको बता रहे हैं कोई टॉपिक आपको क्लास में पढ़ाए जा रहे हैं, तो किस तरह से किसको पढ़ाना है, किस टॉपिक कौन टीचर बताएगा, कौन सा चीज कौन टीचर एक्सप्लेन करेगा, इस चीज में योजना बनाना, उसके साथ ही इस चीज को आवश्यक रूप से उसी समय सबमिट करना, ये सारी चीज करना ना बहुत ही समय लेता है। तो इस योजना में जब ज़्यादा टीचर हैं, ज़्यादा चीज़ों को पढ़ा रहे हैं, तो समय ज़्यादा लगता है। चौथा पॉइंट, टेलीविजन वीडियो प्रस्तुति, टीवी और वीडियो प्रेजेंटेशन।
टेलीविजन प्रस्तुति रेडियो या ऑडियो प्रस्तुति से अधिक बेहतर होती है। इस, इसके द्वारा शिक्षण को अच्छे तरीके से समझाया जा सकता है। अब देखिए ऑडियो वीडियो के माध्यम से मैं बोला हूँ ना, आपको फोन करके किसी चीज़ को बताऊं, इसी टॉपिक को पढ़ाऊं तो आपको उतना बेहतर नहीं। अभी इसी चीज़ को आप इसी के माध्यम से सुन रहे हो तो बहुत सारे लोग हैं स्किप कर जाते हैं, भगा भगा के देखते हैं, उनको मजा नहीं आता है, उनको और बेहतर चाहिए या उनको पढ़ने का मन ही ना हो। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हो गए, और नहीं पढ़ेंगे तो आपको आगे रिजल्ट मिलेगा ही, आप दिसंबर में पाएंगे बढ़िया सा जब रिजल्ट छः परसेंट में नहीं पास होंगे तब समझ में आएगा कि हमको पढ़ना चाहिए था। वैसे ही यहाँ पर किसी भी चीज़ को बेहतर तरीके से समझाया जाए, इसके लिए प्रदर्शन भी अगर वो टेलीविजन के माध्यम से दिखाया जाए तो ज़्यादा बेहतर होता है। जैसे कि मैं आपको कोशिश कर रहा हूँ, तब भी इस चीज़ में आपको दिलचस्पी होनी चाहिए। कोई भी विधि आपके सामने प्रस्तुत किया जाए, आप दिलचस्पी नहीं दिखाएंगे, आप उसमें रुचि नहीं लेंगे तो वो विधि आपके लिए या टीचर के लिए फ्लॉप साबित होगा। रीजन एक ही है कि आप उसमें रुचि नहीं ले रहे हैं। लेकिन अगर ऑडियो मेथड है, कम समझ में आएगा, रुचि ले रहे हैं तो कुछ करेंगे अच्छा। अगर वो प्रदर्शन विधि है, वीडियो मेथड है, टेलीविजन विधि है, अगर इस विधि से पढ़ाया जा रहा है आपको तो आपको समझ आएगा अगर आप रुचि ले रहे हैं तो। तो यही बोला जा रहा है कि ये ज़्यादा अच्छे तरीके से समझाया जा सकता है इस विधि से। ये समझाया तभी जा सकता है जब आप रुचि लेंगे, आप देखेंगे, आप कोशिश करेंगे, तभी यह विधि आपके लिए और टीचर के लिए बेहतर साबित होती है। चलिए टेलीविजन विधि के लाभ जान लेते हैं। पहला, वीडियो प्रदर्शन के माध्यम से कई महत्वपूर्ण व्यक्तियों और विशेषज्ञों की कक्षा में प्रस्तुत किया जा सकता है। अब देखिए, अब यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट भी आ सकते हैं, है ना। अब यहाँ पर देखिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि यहाँ पर बहुत सारे टीचर आपसे जुड़ सकते हैं टेलीविजन माध्यम है। बहुत सारे स्टूडेंट अलग अलग कमरे में बैठ के देख सकते हैं। क्यों? देखिए टेलीविजन के माध्यम से अगर किसी चीज को पढ़ाया जा रहा है, बताया जा रहा है, वीडियो के माध्यम से पढ़ाया जा रहा है, उसमें क्या हुआ कि देखिएगा आप इस समय जो प्रेजेंट टाइम में कोरोना के बाद से स्टार्ट हुआ क्लासेस, तो इसमें ज़्यादा स्टूडेंट अपने अपने घर से ही बैठ के उस चीज़ को पढ़ ले रहे हैं, है ना। इसमें हजारों स्टूडेंट आ सकते हैं, लाखों स्टूडेंट आ सकते हैं। जैसे यूट्यूब पर भी मैं पढ़ा रहा हूँ, तो एक तरह से ये वीडियो मेथड तो ही है, ये वीडियो प्रेजेंटेशन से ही चल रहा है। हम मैं पढ़ा रहा हूँ, बहुत सारे लोग देख रहे हैं यहाँ पर, तो ये यही है इसका, ये पहला इसका पॉइंट एक आता है, कई महत्वपूर्ण व्यक्तियों और विशेषज्ञों की कक्षा में प्रस्तुत किया जा सकता है। मैं मान लो यहाँ पढ़ा रहा हूँ और एक दो लोग को जोड़ के पढ़ाऊँ, है ना, कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से, तो आपको आसान हो जाएगा। तो ये विशेषज्ञों को जोड़ने में बहुत ज़्यादा आसानी कर देता है, घर बैठे चीज़ों को ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हो। दूसरा है, यह विधि वयस्क शिक्षार्थियों के लिए विशेष उपयोगी है। तो वयस्क जो होते हैं, देखिए पहली बात तो आपको वीडियो चलाना तो आना चाहिए, आप जुड़ने आना चाहिए। आप गूगल मीट का यूज कर रहे हो तो कैसे उसमें जुड़ना, तो ये वयस्क ज़्यादा अच्छे तरीके से कर पाते हैं, एमए वाले स्टूडेंट, बीए वाले स्टूडेंट ज़्यादा बेहतर कर पाते हैं।
तीसरा, चित्रमय व्याख्यान और प्रदर्शन अन्य शिक्षण सहायक सामग्री जैसे स्लाइड, मॉडल, नमूने आदि के पूरक होते हैं। जैसे आप ही देखिए, मैं यहाँ पर कुछ ना कुछ तो बता ही रहा हूँ, यहाँ पर कुछ ना कुछ तो यहाँ पर हाईलाइट कर रहा हूँ, प्रदर्शन कर रहा हूँ, और अन्य में आप और चीज़ भी इंक्लूड यहाँ पर फिगर भी दिखा सकते हैं, कुछ नमूना दिखा सकते हैं, डिजाइन बना के कुछ भी यहाँ पर प्रस्तुत कर सकते हैं जो मुझे आता है, जिससे आपको समझ में ज़्यादा बेहतर आए। तो इससे क्या है कि चित्रमय व्याख्यान इसके द्वारा सरल रूप में प्रस्तुतिकरण किया जाता है टीवी और वीडियो प्रस्तुतिकरण के माध्यम से। चौथा है, यह प्रदर्शन और दूर दराज के क्षेत्रों में शिक्षार्थियों के लिए आसानी से उपलब्ध करवाया जा सकता है। जैसे बोला हूँ कि कोरोना के बाद से देखें बहुत सारे स्टूडेंट क्या है, लाइव प्रेजेंटेशन सुन रहे थे टीचरों का क्लास में, टीचर बैठा था अपने रूम में, अपने घर पर आराम से, आप भी अपने घर पर बैठ के सुन रहे थे, तो बहुत सारे लोग जुड़ सकते हैं। ये मान के चलिए पूरी ये विधि क्या है, जैसे यूट्यूब पर आप पढ़ रहे हो, हमको सुन रहे हो, यही विधि है टेलीविजन विधि या वीडियो विधि प्रेजेंटेशन। पांचवा पॉइंट है, ये विधि भूगोल, खगोल विज्ञान आदि विषयों के लिए विशेष रूप से उपयोगी साबित होता है। देखिए ऑनलाइन क्लास चल रहा है, वीडियो रिकॉर्डेड क्लास चल रहा है, ऐसे में इस समय सबसे ज़्यादा भूगोल में क्यों रिमोट सेंसिंग जो इसरो द्वारा पढ़ाया जा रहा है हाल के समय में ऑनलाइन कक्षा लिया जा रहा है, इसमें बहुत सारे स्टूडेंट घर बैठे ही देख पा रहे हैं। अगर उनको इसरो भेजा जाता तो वो देख नहीं पाते, इतने बड़े बड़े टीचर वहाँ पढ़ा रहे हैं। तो इसीलिए विधि टेलीविजन वीडियो जो है यूट्यूब के माध्यम से जो बताया जा रहा है, वीडियो के माध्यम से जो बताया जा रहा है, तो ये बहुत ही उपयोगी है। ये जो भूगोल के रूप में, खगोल के रूप में जो विषय पढ़ाए जा रहे हैं, अन्य विषय में भी उपयोगी है। जैसे कि हम लोग आजकल यहाँ पर टीचिंग मॉडल पढ़ रहे हैं, तो इन विषयों में भी देखिए उपयोगी ही साबित हो रहा है। टेलीविज़न की सीमाएं, दो सीमाएं हैं, देख लेते हैं। इस विधि में द्विमार्गदर्शी संदेहवाहन की संभावना कम होती है। तो ये चीज़ यहाँ पर टू वे कम्युनिकेशन यहाँ पर बहुत कम देखने को मिलता है, बहुत कम संभावना होती है, होती है लेकिन बहुत कम होती है। जैसे यूट्यूब पर कोई लाइव आके पढ़ा रहा है, संभावना है, आप कमेंट करके पूछ लोगे, लेकिन मैं पढ़ा रहा हूँ तो आप लाइव नहीं पूछ सकते हो, लेकिन कुछ चीज़ें आप कमेंट करके पूछोगे या Telegram पर आप पूछोगे, तो डायरेक्ट आप कम्युनिकेशन नहीं कर रहे हो, इनडायरेक्ट कर रहे हो, ठीक है। दूसरा यहाँ पर है, इस विधि में जटिल प्रसारण विधि समायोजित करने में कठिनाई होती है। ऐसे आपके कोई चीज़ें प्रॉब्लम हो गई, आपके नेटवर्क इशू आ गया, तो जटिलता ये भी हो सकती है कि आप सही समय पर आप प्रसारण नहीं कर पाएंगे। पांचवा, समीक्षा नीति, रिव्यू स्ट्रेटजी, व्याख्यान विधि, चर्चा विधि, समूह शिक्षण विधि, सबके पूर्वावलोकन को समीक्षा नीति का नाम दिया जाता है। देखिए जो भी हम व्याख्यान किए हैं, चर्चा किए हैं, समूह शिक्षण किए हैं, इसका हम जब रिव्यू करते हैं, है ना, इसका हम समीक्षा पूर्वावलोकन करते हैं, जब इसके बारे में पूरा एनालाइज करते हैं, इसी को हम क्या कहते हैं, रिव्यू स्ट्रेटेजी मेथड कहते हैं या समीक्षा नीति कहते हैं, इसी के नाम से इसे जाना जाता है। इससे शिक्षक को कक्षा शिक्षण की प्रगति का पता चलता है कि क्या क्या अभी मैं व्याख्यान दिया हूँ, क्या पढ़ाया हूँ, इसके बारे में वो रिव्यू करता है। रिव्यू करके पता करता है कि मैं कितना गलत पढ़ाया हूँ या अच्छा पढ़ाया हूँ, क्या हो चुका। देखिए यहाँ पर बता भी रहा है कितना पाठ्यक्रम शेष है, शिक्षण में क्या त्रुटियां रह गई हैं, जैसे कि अभी मैं आपको बता दूं पीछे, शिक्षण विधि में क्या सुधार वांछित है।
इत्यादि। ये विधि उच्च कक्षाओं के लिए ज़्यादा उपयोगी है। समीक्षा मौखिक या लिखित रूप में हो सकती है। तो ये जो विधि है समीक्षा नीति, जैसे कि मैं बोला हूँ कि अभी हमने जो पीछे चार पॉइंट पढ़ा है ना, व्याख्यान विधि पढ़ा है, उस विधि में टेलीविजन विधि पढ़ा है, तो इसमें जो भी टीचर पढ़ा रहा है समीक्षा करता है इस विधि के द्वारा। पांचवा जो बिंदु बता रहा हूँ, आपसे जानने का प्रयास करता है कि, कि अभी क्या पढ़ना है या क्या पढ़ाना है, कितनी कमी अभी रह गई है, क्या सुधार करना है, क्या आपको टॉपिक नहीं समझ में आया। तो इस विधि के माध्यम से टीचर आपको समझाने का प्रयास करता है, समीक्षा लेता है, रिव्यू लेकर अवलोकन कर लेता है कि यहाँ यहाँ पर कमी रह गई है तो आपको ये टॉपिक बतानी है। अगर शिक्षण विधि में कोई शिक्षक आपसे समीक्षा नहीं लेता है, रिव्यू नहीं करता कि मैं कैसा पढ़ाया हूँ, पूरा पढ़ाने के बाद, पूरा अध्याय समाप्त होने के बाद या जहाँ तक पढ़ाया है, तो कहीं ना कहीं वो शिक्षक जो है ना वो अपनी कमियों को छुपा रहा है। इस चीज को आप ध्यान दीजिएगा। इसमें कुछ पॉइंट है जो मैं बता चुका हूँ, क्या हो चुका है, कितना पाठ्यक्रम शेष है, शिक्षण में क्या त्रुटियां हैं, शिक्षण विधि में क्या सुधार वांछित है। इस पॉइंट को डायरेक्ट पेपर में पूछा जाता है। तो समीक्षा नीति के कुछ पॉइंट है, इसे आप याद रखिएगा। और साथ ही समीक्षा जो होती है मौखिक होती है, लिखित होती है। मौखिक मतलब आपसे मैं बोला हूँ टीचर पूछता ही पूछता है, और लिखित में आपको अवलोकन करा के आपसे जितने आप पढ़ाया गया है उसके लिखवा के, उसके बारे में लिखवा के आपसे टेस्ट करवा लेगा, इससे अवलोकन हो जाएगा क्योंकि आप क्या पढ़े हो, क्या आपको मेरी स्पीच समझ में आ रही है कि नहीं, आप अच्छे तरीके से लिख पा रहे हो कि नहीं किसी प्रश्न को। तो ये समीक्षा नीति में ये दो माध्यम का प्रयोग किया जाता है। टेस्ट लेकर स्टूडेंटों से हम लोग अपनी अपनी जो भी कमियां हैं उसको जान पाते हैं और उसमें सुधार कर पाते हैं। छठवां प्रश्नोत्तर और शिक्षण नीति क्वेश्चन आंसर मेथड, इसी विधि को सुकराती विधि भी कहा जाता है। तो सुकराती विधि क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। इसमें मुख्यतः तीन सोपान होते हैं, कौन कौन से जानते हैं? प्रश्न निर्माण करना, दूसरा उनका प्रस्तुतिकरण, तीसरा छात्रों के माध्यम से ही नवीन ज्ञान देना। ये तीन पॉइंट आप लोग याद रखिएगा, तीन सोपान कहे जाते हैं प्रश्नोत्तर शिक्षण। क्वेश्चन आंसर मेथड क्यों कहा जाता है? इसमें पूछा जाता है आपसे चीजें, है ना, आपसे पूछा जाता है, आपसे ही जवाब मांगा जाता है। ये चीजें छात्रों के माध्यम से नवीन ज्ञान देना होता है, आप उसके बारे में बताते हैं। यह मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर आधारित है। देखिए आपसे जब चीजें पूछी जाती है तो आपके दिमाग में चीजें चलती है, कैसे जवाब दें, तो मनोवैज्ञानिक हुआ ये। प्रश्नोत्तर विधि के समय छात्र सक्रिय हो जाते हैं, या छात्रों के ज्ञान का मूल्यांकन करने का उपयोगी तरीका है। तो देखिए जब भी प्रश्नोत्तर विधि कोई टीचर लेता है, एमए क्लास में आपसे पूछा गया है, ठीक है, तो जब बात किया जाता है, आपसे सवाल किए जाते हैं, किसी टॉपिक पर बात किया जा रहा है, सवाल किया जा रहा है, तो आप सक्रिय हो जाते हो, अरे ये क्या पूछा गया। कई लोग तो अपना, अब मैं कई बार एग्जाम्पल दिया हूँ कि छुपना चाहते हैं, क्लास में छुपना चाहते हैं, बताना ही नहीं चाहते हैं। तो इस विधि में आपसे प्रश्न पूछा जाता है, उसके बाद से आप प्रस्तुतिकरण करते हो, आप नवीन नवीन से नवीन तरीके से बताने का प्रयास करते हो। तो ये तीन पॉइंट याद रखिएगा। और साथ ही ये ज्ञान के मूल्यांकन करने में भी बहुत ही ज्यादा आसान होता है कि छात्र ने आज से कितना अचीवमेंट अपने अंदर किया है, कितना सीखा है, कितना मैं अच्छा पढ़ाया था, ये कितना नॉलेज ग्रहण किया है। तो टोटल ये छह पॉइंट यहाँ पर खत्म होते हैं अध्यापक केंद्रित पद्धति में। मैं बहुत ही कोशिश किया हूँ इसको बताने का, लाइट भी भाग गया था तब भी मैं कोशिश किया हूँ डिटेल में आपको एनालाइज करके बताने का। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करके अपने मित्रों में जरूर शेयर कीजिएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद। जय हिंद।